नमस्ते दोस्तों, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे बैंगन की बहुत ही यूनिक और मज़ेदार रेसिपी। bharwa beigan बनाएंगे लेकिन बिना भरे हुए। आप देखेंगे तो चौंक जाएंगे और खाने में ये bharwa beigan से भी ज़्यादा डिलीशियस लगते हैं। तो चलिए इस तरीके के हमने साफ़ सुथरे बैंगन ले लिए हैं और मैंने इन्हें धो लिया है। और जैसे मैं कट लगा रही हूँ ना, बस इस तरीके से हमें इसमें दो कट लगा लेने हैं। तो ये इस तरीके से चार पार्ट में डिवाइड हो जाएंगे। अब हमें क्या करना है, इसे सीधे पानी में डाल देना है, क्योंकि बैंगन में काफ़ी मात्रा में आयरन होता है ना, तो पानी जो है काला पड़ जाता है। जब आप देखेंगे तो बैंगन में बहुत आयरन होता है। तो सीधे सीधे हमें इसे पानी में ही डिप करना है, वरना बैंगन अंदर से काला पड़ जाएगा। चलिए इसी तरीके से हम अपने सारे बैंगन कट कर लेंगे और कट करके हम पानी में डाल देंगे। तो डालने के बाद हमें फटाफट से आगे का प्रोसेस देखना है। तो चलिए पहले मैं कट कर लेती हूँ। और आप देख सकते हैं मैंने इन्हें पानी में डाल दिया है और इसमें काफ़ी मात्रा में जो है आयरन होता है ना, तो देखिए हल्का हल्का पानी जैसे चाय की पत्ती का होता है उस तरीके का हो गया है। तो चलिए फटाफट से हम इसे पानी में डूबे रहने देते हैं, करते हैं आगे की तैयारी। जो मसाला हम बनाएंगे ना बहुत ही डिलीशियस बनाएंगे, खाएंगे ना तो रेस्टोरेंट होटलों वाला टेस्ट आने वाला है। चलिए आठ से दस लहसुन की कलियां, तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। लहसुन प्याज की मात्रा ज़्यादा रखिएगा। चलिए अब तीन हरी मिर्च मैं डाल रही हूँ, इससे टेस्ट तो बढ़ेगा ही, साथ में थोड़ा चटपटापन जो आता है ना वो खाने में बहुत अच्छा लगता है। अब यह है बहुत थोड़ा सा जीरा, तो कच्चा जीरा डालेंगे ताकि हमें जो हम बाद में रेस्टोरेंट वाले भुने जीरे का पाउडर यूज़ करते हैं ना, तो वो हम कच्चा जीरा डालेंगे, जब भूनेंगे तो ये भुन जाएगा। चलिए अब यहाँ पे हमने बहुत थोड़ी सी अजवाइन ले ली है, क्योंकि बैंगन में बादी होती है तो अजवाइन भी साथ में पिस जाएगी। अब यहाँ पे मैंने थोड़ी सी सौंफ डाली है, थोड़ी काली मिर्च और हमने यहाँ पे लौंग ली है, तो दो लौंग सफिशिएंट होगी, टेस्ट इससे बढ़ जाएगा। तीन मैंने हरी मिर्च ली है, तीन ही मैंने यहाँ पे सूखी वाली लाल मिर्चें ली हैं। एक मैं मोटी वाली इलायची ले रही हूँ, उससे खुशबू अच्छी आएगी, टेस्ट भी काफ़ी बढ़ जाता है। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और पानी डाल करके हम इसे बढ़िया से कर लेंगे ग्राइंड। तो चलिए इसे हम पहले ग्राइंड कर लेते हैं। तो लीजिए हमने इसे बढ़िया से कर लिया है ग्राइंड और बहुत ही खुशबूदार टेस्टी मसाला बन करके हमारा हो गया है बिल्कुल तैयार। तो ये मसाला आप किसी भी सब्जी में यूज़ करेंगे ना तो बहुत ही खुशबूदार और सब्जी इतनी लजीज बनेगी जैसे होटल ढाबों में हम खाते हैं।
अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई ली है और कढ़ाई में सबसे पहले मैं डाल रही हूँ तेल। तो आप सरसों के तेल में बनाइए या फिर इस तरीके के रिफाइंड ऑयल में बनाइए, टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा क्योंकि मसाले का सारा फ्लेवर तेल में आता है। तो चलिए अब यहाँ पे सबसे पहले थोड़ा सा कच्चा जीरा, हींग डालेंगे। हींग ज़रूर डालना है क्योंकि बैंगन में बादी होती है ना, तो डाइजेस्ट करने में हींग बहुत ही अच्छा रहती है। तो अब यहाँ पे जीरा डालेंगे। हींग डालने के बाद जो हमने मसाला बना करके रखा था, ये मसाला हम ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, मसाले को हम कंटिन्यूसली चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे पहले हम मसाले को एक दो सेकंड के लिए बढ़िया से भूनेंगे ताकि जो भी इसमें पानी है ना, वो अच्छे से सूख जाए। इसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है ना, खड़े मसाले जो हमने इसमें डाले हैं बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और दो से तीन चम्मच मैं यहाँ पे धनिया पाउडर डाल रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच ही धनिया पाउडर लिया है। साथ में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच किचन किंग मसाला और एक चम्मच ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च। तो हमने हरी मिर्च, सूखी लाल मिर्च डाली है, तो यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है, ये तीखी कम होती है। साथ में इसका फ्लेवर और बढ़ाने के लिए मैं डाल रही हूँ कसूरी मेथी। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और मसालों को अच्छे से पहले मिक्स करेंगे क्योंकि कढ़ाई हमारी जो है ना काफ़ी गर्म हो गई है। तो पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसके बाद मैं इसमें नमक ऐड करूँगी। तो चलिए पहले अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो कढ़ाई का टेम्परेचर है ये शांत हो जाए, क्योंकि जब कढ़ाई गर्म होती है ना तो मसाला छींटे मारने लगता है। अब यहाँ पे हम इसमें नमक डालेंगे, तो नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है और अब करनी है मसाले की अच्छे से भुनाई। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ, जैसे हम बैंगन को भर के बनाते हैं ना, तो बैंगन में जब मसाला हम कच्चा भरते हैं तो जब हम पकाते हैं ना तो ऊपर का जो मसाला होता है वो इस तरीके का हो जाता है, जैसे ये पका हुआ मसाला, और अंदर का मसाला हल्का येलोइश निकलता है, वो उतने अच्छे से नहीं पकता है क्योंकि तेल में बैंगन रहता है लेकिन अंदर का पोर्शन नहीं पक पाता है, वो अच्छा नहीं लगता है। तो पहले हम इसको कवर कर देंगे और कवर करके हम इसे अच्छे से भूनेंगे। जितना अच्छा मसाला भूनेंगे ना, उतनी ही टेस्टी हमारी सब्जी बन करके तैयार होगी। तो बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। यकीनन ये मसाला जो हमने बनाया है ना, एक बार आप मेरे तरीके से बनाइए और फिर आप देखिए किसी भी सब्जी में आप डालेंगे ना, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो तेल देख सकते हैं आप, मसाले से बिल्कुल छूट गया है और बहुत ही भीनी भीनी खुशबू आ रही है। खुशबू तो मैं ही ले सकती हूँ, लेकिन जब आप बनाएंगे ना तो आपको भी मज़ा आ जाएगा। तो अब क्या करना है, यहाँ पे सारे बैंगन को हमें पानी से निकाल करके डायरेक्टली मसाले में डाल देनी है। तो चलिए इस तरीके से हम सारे बैंगन डाल करके जो है इसे पकाएंगे। तो पानी वगैरह का मैं यहाँ पे बिल्कुल भी यूज़ नहीं करूँगी, क्योंकि जो मसाले वाले bharwa beigan होते हैं ना, बहुत ही कम तेल में बनाएँगे, लेकिन स्वाद इतना गजब का जैसे रेस्टोरेंट ढाबों में बनता है। फ्रेंड्स, मैं बार बार कह रही हूँ, हवा में नहीं कह रही हूँ, आप एक बार मेरे इस नई तरीके से बना करके देखिए, मसालों की क्वांटिटी सेम रखिएगा, फिर आप स्वाद खुद देखेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसे कवर कर देंगे। तो लीजिए, हमने इसे कर दिया है कवर, और कवर करके हम मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। तो आप देख सकते हैं इन्हें पकते हुए पाँच से छः मिनट हो गए हैं मीडियम फ्लेम पे, और अब हम इन्हें चला लेंगे। तो लीजिए, हमने इसे फटाफट से चला लेंगे ताकि मसाला तले में लगे नहीं, और बिना पानी डाले हुए ही ये मसाले हमारे बहुत अच्छे से भुन रहे हैं और मसाला भी बहुत अच्छे से भुन रहा है, बैंगन भी बहुत अच्छे से पक रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो मसाला है ना, ये कम्प्लीटली पका हुआ है और जो बैंगन में हमने कट लगाए ना, इनके अंदर ये अपने आप ही चला जाएगा। बिल्कुल बैंगन को भरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बैंगन हम जब भर देते हैं ना तो ऊपर से तो पक जाता है, लेकिन अंदर से हल्का येलो निकलता है, वो खाने में कच्चा कच्चा लगता है। भले स्टीम में पका होता है, लेकिन तेल में पका हो जब मसाला होता है ना, उसकी बात ही दूसरी है। तो लीजिए, हमने इसे कम्प्लीटली पका लिया है और बैंगन पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, इसीलिए मैंने मसाले को पहले ही अच्छे से भून लिया था, क्योंकि बैंगन बहुत जल्दी पक जाते हैं। अगर मसाला अच्छे से नहीं भूनेंगे, बैंगन डाल देंगे तो वो टेस्ट नहीं आएगा, क्योंकि बैंगन हल्के होते हैं ना, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, तो इन्हें पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। देखिए कितना बढ़िया मसाला भुन गया है और बैंगन भी कम्प्लीटली पक गए। तो मैं आपको इस तरीके से हल्का सा स्पैचुला से रब कर रही हूँ और ये देखिए मसाला और बैंगन दोनों ही कम्प्लीटली पक चुके हैं। अब यहाँ पे हम इसमें डालेंगे आमचूर पाउडर। तो चलिए फटाफट से हम इसमें आमचूर का पाउडर डाल देंगे ताकि हल्की सी इसमें खटास आ जाए। फ्रेंड्स, जब भी बैंगन भर के बनाएँगे ना तो इसमें हल्की सी खटास ज़रूर डालिएगा। और अब हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया। तो चलिए फटाफट से हम इसके ऊपर डाल देते हैं हरा धनिया, ताकि ये खाने में बहुत ही बढ़िया लगे और बहुत ही डिलीशियस टेस्ट है। तो स्पेशली हरा धनिया मुझे बहुत पसंद है, इसीलिए मैं हर सब्ज़ी के ऊपर डाल देती हूँ। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप इसे फ्रिज में स्टोर करना चाहते हैं तो आठ से दस दिन तक बिना पानी डाले हमने इन बैंगनों को बनाए हैं, आप फ्रिज में रख सकते हैं। जब भी आपका मन हो आप निकालिए और इन्हें सर्व कीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे क्योंकि हमने इसमें पानी एक बूंद भी नहीं डाला है। और ये लीजिए डिलीशियस चटपटी तीखी हमारी beigan masala बन करके हो गई है बिल्कुल तैयार। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लग रही है मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए लाती रहती हूँ बिल्कुल कम सामान में, कम मेहनत में बहुत ही सुपर टेस्टी मार्केट ढाबों वाला टेस्ट। यकीनन फ्रेंड्स, मसाला बैंगन तो आप हमेशा बनाते हो क्योंकि ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है।
लेकिन एक बार मेरे अंदाज में बनाइए, सिंपल और घरेलू सब्जी को भी आप बिल्कुल ढाबे रेस्टोरेंट स्टाइल बना सकते हैं, मेरी गारंटी है। तो एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और जब आप इसे बना करके खाएं तो अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपने इसे बनाया और आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। मुझे तो ये बहुत पसंद है, स्पेशली जब भी मुझे बनाने होते हैं तो मैं इसे इसी तरीके से बनाती हूँ, क्योंकि बैंगन की सब्ज़ी तो मैंने कई आपके साथ शेयर की हैं, लेकिन सारी सब्जियों में से ये हमें बहुत पसंद है, स्पेशली मेरे घर वालों को भी बहुत पसंद है। तो आप इस तरीके से बनाएं, बिल्कुल दाल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इस तरीके से चार रोटियां भी खा जाएंगे। तो फ्रेंड्स, I hope आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।